जय Shri Krishna friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब फ्रेंड? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ घर पे पुरानी चूड़ियों से आप कंगन कैसे बना सकते हैं, उसमें क्या क्रिएटिविटी कर सकते हैं आप। मार्केट का जो भी आप कंगन खरीदेंगे वो कॉस्टली पड़ जाता है, इसलिए आप घर पे बहुत बीस रुपये के खर्च में ढेरों वेराइटी के कंगन बना सकते हैं। तो चलिए मैं आपको सिखाती हूँ कि आप क्या क्या कंगन में बनाने में क्रिएटिविटी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। तो आपको सबसे पहले अपनी पुरानी चूड़ियाँ ले लेनी है या plane chudi लेनी, ले लीजिए जिसमें आपको डेकोरेटिव करना है। ये देखिए मैंने कुछ नग लिए हैं और ये मैंने ये कुंदन, ये नग लिए हैं, वो कुंदन था, इस तरह के ये भी एक नग ही है। तो चलिए हम देखते हैं कि क्या करना है, चूड़ियों को आपस में जोड़ना है हमें और उनके नग को लगाना है। तो चूड़ियों को आपस में हम जोड़ लेंगे और इसके साइज़ को मिला लेंगे कितना लगेगा। तो मैं चूड़ी यहाँ पे जोड़ रही हूँ, आप भी ऐसे ही फेविकोल लगा के, ये कपड़े वाला फेविकोल है, इससे छूटता नहीं है, आप भी इसी तरह लगा लीजिएगा। और इसको चिपका लेना है आपको अच्छी तरह से। जो मैंने मोती के हिसाब से ही इसको चौड़ाई को रखा है। मैं तीन चूड़ियों को आपस में जोड़ूंगी इसमें, और ये देखिए मैं जोड़ रही हूँ, तीन चूड़ियाँ आपस में मैंने जोड़ दी, फिर दो चूड़ी मैं वापस आपस में जोड़ूंगी और इसके बाद मैं इसको सूखने के लिए रखूँगी। आप मार्केट से कई रंग के नग मिलते हैं, कुंदन मिलते हैं, स्टोन मिलते हैं, आप वैसे ले सकते हैं। मेरे पास ये सब था घर पे ही तो मैंने ये लगा दिया। आप वैरायटी वैरायटी के नग ले सकते हैं, उसमें बाज़ार में बहुत ही वैरायटी के नग मिलते हैं, कुंदन मिलते हैं। हम्म, तो चलिए हम इसे जोड़ लिए हैं और ये मेरा सूख गया है। तो चलिए इसमें डेकोरेटिव करते हैं। अब ये देखिए, ये मैंने दो जो दो कंगन लिया है आपस में, इसको मैं फेविकोल लगा रही हूँ इस पे। इसमें फेविकोल बीच में ही लगाना है, दोनों चूड़ियों के बीच में। तो आप कलर भी कर सकते हैं, मैं लाल ही बना रही हूँ, आप और कलर का भी कर सकते हैं। अब ये देखिए, अब मैं नब ये नब चिपका रही हूँ, आप चाहे तो जैसा आपके पास हो वैसा नब चिपका सकते हैं। तो आप भी लगा लीजिएगा दूसरा, जैसे जैसे आपके पास नग हो ऐसे एकदम एक साइज से लगाना है आपको। और इसको सूखने के लिए आपको रख देना है दो दिन तक, क्योंकि फेविकोल गीला होता है तो सूखने में टाइम लगेगा। आपको भी इसी तरह सारे कंगन में ये नग लगा लेना है, गोल में राउंड में पूरा करके, और इसको सूखने के लिए रख देना है।
तो ये देखिए मैंने लगा लिया है, मैं इसको सूखने के लिए रख दे रही हूँ। तो ऐसा आप भी एलसीडी लगाइए, आपको भी जैसा मिले वैसे लग ले। अब देखिए मैं ये तीसरा कंगन लगा रही हूँ, मैं इसमें ग्लिटर लगा रही हूँ। आप और कोई कलर भी कर सकते हैं, पेंट करके या ग्लिटर लगा सकते हैं कोई भी रंग का। मैं यहाँ गोल्डन ग्लिटर लगा रही हूँ, तो आप भी लगा लीजिएगा, चाहे आपके पास जो भी ग्लिटर हो, चाहे आप ग्लिटर नहीं भी लगा सकते हैं इसमें, प्लेन में भी ऐसे ही बना सकते हैं, लेकिन ग्लिटर लग जाएगा तो ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो मैं यहाँ ग्लिटर ही लगा रही हूँ। ये देखिए मैंने ग्लिटर लगा लिया, मैं इसमें कुंदन को चिपका रही हूँ। ये कुंदन चपक थोड़ा गीला है, इसलिए थोड़ा ये टाइम लगेगा सूखने में इसको। और ये चपका रही हूँ मैं आराम से, धीरे धीरे करके आपको चिपकाना है इसको, एकदम सॉफ्टली हाथों से। ये देखिए मैंने नग को चिपका लिया है। अब इसको सूखने के लिए हम रख देंगे बहुत ही आराम से। अब मैंने तीसरा कंगन ले रही हूँ, जिसमें मैं वही वाइट नग लगाऊंगी। अब ये देखिए वाइट नग लगाना है। मैं वाइट नग लगा रही हूँ, आप चाहें तो गोल्डन भी नग लगा सकते हैं, दोनों ही अच्छा लगेगा। मेरे पास वाइट था इसलिए मैं वाइट ही लगा रही हूँ, आप भी गोल्डन वाइट जैसे कलर का भी लगा सकते हैं। अब ये मेरा कंगन देखिए मैंने वाइट नग पूरा चिपका लिया है। अब मैं तीसरे में आपको ऐसे इस, इस चिम सिंपल चूड़ी है, मैं इसको डेकोरेटिव करना सिखा रही हूँ। देखिए बीच बीच में आप ग्लिटर इसको लगा सकते हैं, ऐसे बीच बीच में इसमें ग्लिटर लगा दीजिए आप ऐसे करके थोड़ी थोड़ी दूर पे, तो ये भी एक अट्रैक्टिव लुक देगा। अगर प्लेन चूड़ी है आपकी तो आप उसको भी डेकोरेटिव कर सकते हैं ऐसे। देखिए मैंने इसको तैयार कर लिया है इसको भी। और मैं चौथा आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपके पास नग है बहुत कम मात्रा में है तो आप उसको थोड़ी थोड़ी दूर पे कोई भी गोल्डन या वाइट नग अपनी चूड़ी में ऐड कर देंगे तो आपका चूड़ी का लुक चेंज हो जाएगा, वो भी बहुत अच्छा लगेगा। इसमें भी आपके देखिए क्रिएटिविटी करने से कितना वो अलग ही लुक मिल जाता है चूड़ी या कंगन को। ये देखिए मैंने इसमें कर दिया, लगा दिया है। अब इसका लुक देखेंगे आप, बहुत ही प्यारा लगेगा, एकदम मार्केट जैसा ये बन के तैयार होगा।
ये देखिए मेरा ये तैयार हो गया है, नग लगा लिया है। अब मैं चलिए आपको सभी कंगनों को दिखाती हूँ। ये देखिए कंगन जो हमने कुंदन लगाया था, कितना सुंदर लग रहा है।
ए ए
ये दूसरा देखिए एल, ये नग वाला, आप इसको गोल्डन में भी लगा सकते थे।
मैं बोला।
ये देखना एलसीडी मोती वाला, ये देखिए जो लास्ट में हमने तैयार किया है नग लगा के, ये भी कितना सुंदर लग रहा है।
इंडिया तो बहुत बहुत गिरा हमारा।
आप चाहे तो इस तरह के भी कंगन बना सकते हैं। ये देखिए जो मैंने वाइट नग का बनाया था, और ये गोल्डन नग का भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं।
फ्रेंड्स।
चलिए फ्रेंड।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स आपको अगर वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक ज़रूर किया करिए, उससे हमको बहुत मोटिवेशन मिलता है। हम हमें ये मैंने ये चीज़ें बताई हैं, किसी को यूज़ तो होगा नहीं तो ऐवें ही बना दी कि टाइम पास के लिए। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इसको लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए फ्रेंड्स। अपना सपोर्ट इसी तरह मुझे देते रहिए फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स।